मत्ती रचित सू समचार पंद्रवा अध्याए तब यरुशलेम से कितने फरीसी और शास्त्री ईशु के पास आकर कहने लगे तेरे चेले पुर्णियों की रीतों को क्यों टालते हैं कि बिना हाद धोय रोटी खाते हैं। अपने पिता या माता से कहें कि जो कुछ तुझे मुझ से लाब पहुँच सकता था वह परमेश्वर को भेट चढ़ाई जा चुकी तो वह अपने पिता का आदर ना करें सो तुमने अपनी रीतों के कारण परमेश्वर का वचन टाल दिया। हे कप्टियो ये शाया ने तुमारे विश्वर में ये भष्वश्वणी ठीक की कि ये लोग होटों से तो मेरा आदर करते हैं पर उनका मन मुझ से दूर रहता है। और ये व्यर्थ मेरी उपासना करते हैं क्योंकि मनुश्यों की विधियों को धर्मोपदेश करके सिखाते हैं। और उसने लोगों को अपने पास बुलाकर उन से कहा सुनो और समझो। जो मुह में जाता है वह मनुष को अशुध नहीं करता पर जो मुह से निकलता है वही मनुष को अशुध करता है। तो दोनों गड़े में गिर पड़ेंगे। यह सुनकर पत्रस ने उससे कहा यह द्रश्टांत हमें समझा दे। उसने कहा क्या तुम भी अब तक ना समझ हो। क्या नहीं समझते कि जो कुछ मुह में जाता वह पेत में पड़ता है और संदास में निकल जाता है। पर जो कुछ मुह से निकलता है, वह मन से निकलता है और वही मनुष को अशुध करता है। क्योंकि कुछिंता, हत्या, परस्त्री गमन, व्यभिचार, चोरी, जूटी गवाही और निंदा मन ही से निकलती हैं। यही हैं जो मनुष को अशुध करती हैं। परंतु हात बिना धोए भोजन करना मनश्य को अशुद नहीं करता। यिशु वहां से निकल कर सूर और सैदा के देशों की ओर चला गया। और देखो उस देश से एक कनानी स्त्री निकली और चला कर कहने लगी। उत्तर दिया कि इस्राइल के घरानी की खोईवी भेडों को छोड मैं किसी के पास नहीं भेजा गया। पर वे आई और उसे प्रणाम करके कहने लगी। कि हे स्त्री तेरा विश्वास बड़ा है। जैसा तू चाहती है तेरे लिए वैसा ही हो। और उसकी बेटी उसी घरी से चंगी हो गई। इश्व वहां से चल कर गलील की जील के पास आया और पहाण पर चड़कर वहां बैठ गया। और भीड पर भीड लंग्डों, अंधों, गुंगों, टूंडों और बहुत औरों को लेकर उसके पास आये। और उन्हें उसके पाउं पर डाल दिया और उसने उन्हें चंगा किया। सो जब लोगों ने देखा कि गुंगे बोलते और टुंडे चंगे होते और लंगडे चलते और अंधे देखते हैं तो अचंभा करके इसराइल के परमेश्वर की बढाई की। ईशु ने अपने चेलों को बुला कर कहा, मुझे इस भीड पर तरस आता है क्योंकि वे तीन दिन से मेरे साथ हैं और उनके पास कुछ खाने को नहीं और मैं उन्हें भूका विदा करना नहीं चाहता, कहीं ऐसा नहो कि मार्ग में ठक कर रह जाएं। चेलों ने उससे कहा, हमें इस जंगल में कहां से इतनी रोटी मिलेगी कि हम इतनी बड़ी भीड को तरप्त करें। ईशु ने उनसे पूछा, तुम्हारे पास कितनी रोटियां हैं। उन्होंने कहा, साथ और थोड़ी सी छोटी मचलियां। तब उसने लोगों को भूमी पर बैठने की आग्या दी, और उन साथ रोटियों और मचलियों को ले धन्यवात करके तोड़ा, और अपने चेलों को देता गया, और चेले लोगों को। सो सब खाकर तुरुप्त हो गए, और बचे हुए टुकणों से भरे हुए साथ टोकरे उठाए, और खाने वाले स्त्रियों और बालकों को छोड़ चार हजार पुर्श थे, तब भीड को विदा करके नाव पर चढ़ गया, और मगदन देश के सिवानों में आया।